नमस्कार साथियों, यदि आप एक कर्मठ और नवाचारी शिक्षक हैं तो यकीन मानिए वर्तमान समय में यदि आपकी मेहनत का प्रमाण अभिलेखीकरण डॉक्यूमेंटेशन आपके पास है तो निरीक्षणकर्ता या अनुश्रवणकर्ता आपको मेहनती, कर्मठ, नवाचारी शिक्षक समझेगा, अदरवाइज नहीं। साथियों, प्रस्तुत है गणित में उपचारात्मक शिक्षण हेतु रजिस्टर पंजिका। इससे पहले हम हिंदी भाषा में और गणित भाषा में उपचारात्मक शिक्षण हेतु एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं, जिसमें कि हमने कालांश निर्धारित किए थे। आप एक नज़र इस पर डाल लीजिए और पूरी तरह से वीडियो को देखने के लिए और समझने के लिए आप इससे पहले जो दो दिन पूर्व वीडियो अपलोड की है हमने, उसको आप देख लीजिए, जिसका थंबनेल है उपचारात्मक शिक्षण पंजिका भाषा एवं गणित कक्षा चार और पाँच छः सात आठ के लिए। तो जिसमें कि हमने पूरा समय सारणी, कालांश ये विभाजन करके अच्छे से बताया है। और चूँकि पहली वीडियो बहुत बड़ी बन रही थी, इसलिए अब हम मैथ्स में उपचारात्मक शिक्षण हेतु किस तरह से समूहों का निर्माण करना है और किस तरह से बेसलाइन आकलन करना है, इसकी वीडियो आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं, या यूँ कहें अपना, अपने विद्यालय का रजिस्टर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। ये है बेसलाइन आकलन। ये बिंदु दिए गए हैं, इनके आधार पर समूहों का निर्माण इस तरह से किया जाएगा, जैसे कि समूह ए, समूह बी, समूह सी। हमने यहाँ पर समूह सी में उन बच्चों को रखा है जिन्हें एक से सौ तक अंकों और शब्दों में गिनती नहीं आती है, गिनती का ज्ञान ना होना। इसके साथ जोड़, घटाना, गुणा, भाग, कम, ज़्यादा, बराबर, इन प्रतीक चिन्हों का ज्ञान ना होना। और तीसरा बिंदु है स्थानीय मान का ज्ञान न होना। और इसमें एक बिंदु छूट गया है, आकृतियों, आकृतियां, इसका ज्ञान न होना। तो ये बच्चे जो, जिनको ये ज्ञान नहीं है, उसको हम समूह सी में रखेंगे। और देखिए साथियों, यहाँ पर हमको ये बेसलाइन आकलन हमने इस पेज पे कर दिया है, परंतु यहाँ पर ये समूहों का निर्माण है और हमको यहाँ पर बेसलाइन आकलन का आधार यहाँ पर लिखना चाहिए था, बट हमने उसको ध्यान नहीं दिया और इसका बेसलाइन आकलन का आधार या माध्यम यहाँ अगली नेक्स्ट पेज पर लिख दिया है।
यहाँ पर देख लीजिए आप। तो पहले हम समझ लें कि समूहों में हमें कौन से बच्चे किस समूह में रखने हैं। यहाँ पर साथियों हमने पूरा प्रयास किया है बहुत ही सहज सरल भाषा में गणित का उपचारात्मक रजिस्टर या पंजिका बनाने का, ताकि हम क्रमशः एक जो गणित की मूलभूत संक्रियाएँ हैं उसका ज्ञान अपने बच्चों को उपचारात्मक शिक्षण में कराते हुए बच्चे को उसके लेवल, उसके स्तर तक पहुंचाने का प्रयास किया है। और साथियों ये कक्षा चार, पाँच, छः, सात, आठ तक के बच्चों के लिए ये पूरा मटेरियल आपके लिए बहुत ही लाभदायक है, बहुत ही अच्छा है, उचित है। ठीक है, समूह बी में देखिए, संख्याओं के प्रकार का ज्ञान न होना, संख्याओं जैसे परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, प्राकृतिक संख्या, है ना, इस तरह से संख्याओं के प्रकार का ज्ञान न होना, संख्याओं का जोड़ और जोड़ पर आधारित आवर्ती प्रश्नों को हल न कर पाना, यानी जो स्टेटमेंट वाले सवाल होते हैं उनको हल ना कर पाना। इसी तरह से घटाना और घटाना पर आधारित आवर्ती प्रश्नों को हल ना कर पाना। कभी-कभी क्या होता है, साधारण जोड़ घटाने तो बच्चे कर लेते हैं, लेकिन जब हम कोई प्रश्न स्टेटमेंट में करते हैं, उनको कोई इवेंट, कोई घटना बताते हुए करते हैं तो वो आंसर नहीं दे पाते हैं। तो उन अगर ऐसे बच्चे हैं जो साधारण जोड़ घटाना सिंपल एक अंकीय दो अंकीय कर लेते हैं, परंतु स्टेटमेंट वाला सवाल हल नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे बच्चों को भी हमने समूह बी में रखा है। अब यहाँ पर करोड़ तक की संख्या का ज्ञान ना होना, तो ऐसे समूह बी में उन बच्चों को भी रखा है जिनको सौ तक तो गिनती का ज्ञान है या एक हज़ार तक की गिनती का भी ज्ञान है, ठीक है, लाख, एक लाख तक की गिनती का ज्ञान है, परंतु एक करोड़ तक की गिनती का ज्ञान नहीं है, उन बच्चों को भी हमने समूह बी में रखा है। ठीक है, अब आते हैं समूह ए में, जिन बच्चों को गुणा, भाग, एलसीएम यानी लघुत्तम समापवर्त्य, एचसीएफ हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी महत्तम समापवर्त्य का ज्ञान न होना और भिन्न और भिन्नों का गुणा, भाग, जोड़, घटाना का ज्ञान न होना, दशमलव संख्या का गुणा भाग न कर पाना। ठीक है, इसके बाद ये समूह ए के बच्चे हैं, इसमें हमें शिक्षण कार्य भी इन्हीं बिंदुओं पर करना है, इसलिए यहाँ पर हमने ये आगे की पूरी जो शिक्षण योजना हमें बनानी है उसी आधार पर हमने ये सारे बिंदु यहाँ पर रखे हैं। ऐकिक नियम, प्रतिशत, लाभ हानि, साधारण ब्याज, ज्यामिति वृत्त, क्षेत्रफल, आयतन, धारिता, यानी पाँच, पाँच, कक्षा पाँच तक का पूरा <clears throat> पाठ्यक्रम जो है यहाँ पर लिखने का प्रयास किया है, जो कि हम समूह ए में यहाँ निर्धारित किए हैं, ठीक है। अब इसी इन्हीं पॉइंट को हमने अपने ये बेस लाइन आकलन में इस तरह से मेंशन किया है। साथियों, आपको इस पंजिका की पूरी PDF लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। अब देखिए बेस लाइन आकलन का माध्यम या आधार, हम बच्चों का बेस लाइन आकलन करेंगे किससे? तो मैंने अपनी हिंदी भाषा की जो उपचारात्मक शिक्षण की पंजिका आपको पहले बताई है, उसमें हमने एक कन्फ्यूजन दूर किया था कि निपुण लक्ष्य जो है वो हमारे जूनियर तक के बच्चों के लिए हैं, उन बच्चों के लिए जिन्हें उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता है, क्योंकि उनका स्तर जो है वो स्तर तीन तक के लेवल का, मतलब स्तर तीन, कक्षा तीन तक के बच्चों का भी नहीं है। अगर नहीं है तो सबसे पहले जो हमारे निपुण भारत मिशन के अंतर्गत जो लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं स्तर तीन के लिए, तो हम उन्हीं लक्ष्यों को आधार मानते हुए, चूँकि हमारे पास ये ऐप है, हमने इसको यूज़ किया है, निपुण लक्ष्य ऐप अपनी क्लास में यूज़ किया है, बच्चे बहुत ही इंटरेस्ट से इसको इस ऐप से पढ़ते हैं और परीक्षण भी आकलन जब किया है हमने फर्स्ट क्लास का, सेकंड क्लास, थर्ड क्लास का, तो बहुत अच्छे से बच्चे इसका रिस्पॉन्स इस ऐप पर दे रहे हैं। तो इसका यूज़ आप जूनियर स्तर तक कर सकते हैं उपचारात्मक शिक्षण में, ठीक है। अभी आप हम वीडियो की स्क्रीन पर देख सकते हैं कि निपुण लक्ष्य ऐप में किस तरह से स्टेप दिखाई जाती हैं। आगे देखिए रीड अलोंग ऐप, ये निपुण लक्ष्य ऐप से अटैच्ड है। जब आप निपुण लक्ष्य ऐप का यूज़ करेंगे तो रीड अलोंग ऐप अपने आप उसमें ओपन हो जाएगा और अपने आप नहीं हो जाएगा, रीड अलोंग ऐप को आपको डाउनलोड करना होगा, तभी आपका निपुण लक्ष्य ऐप काम करेगा। आगे देखिए समृद्ध मॉड्यूल, जो स्तर वन, स्तर टू, स्तर थ्री, यानी स्तर एक, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, इनके मॉड्यूल में भी काफ़ी सम्स हैं बच्चों के, बच्चों का परीक्षण करने का, आकलन करने के लिए। और चौथा है गणित अभ्यास कार्य पुस्तिकाएं कक्षा एक दो तीन। तो कक्षा एक दो तीन की जो पाठ्य पुस्तकें हैं, कार्य पुस्तिकाएं हैं, अभ्यास पुस्तिकाएं हैं, उनमें बहुत ही अच्छे से काफ़ी सम्स दिए हैं। आप उनसे भी ब्लैक बोर्ड के माध्यम से बच्चों का आकलन, बेसलाइन आकलन कर सकते हैं। पांचवा है गणित अधिगम किट और छठा है ब्लैक बोर्ड चौक और टेस्ट पेपर स्वयं शिक्षक द्वारा निर्मित। और सातवां है मिशन प्रेरणा के अंतर्गत प्राप्त चार्ट, पोस्टर आदि के द्वारा। ये सारा मटेरियल जो है आपके विद्यालय में उपलब्ध होता है। यदि नहीं होता है जूनियर विद्यालय में तो प्राइमरी से इसको उपलब्ध किया जा सकता है। और आगे देखते हैं, उपचारात्मक शिक्षण हेतु गणित में शिक्षण सामग्री, टीएलएम पाठ्यपुस्तकें। तो देखिए जो बेस लाइन आकलन का जो आधार है वही हमारा शिक्षण कार्य का मतलब उपचारात्मक शिक्षण का माध्यम बनेगा। ठीक है, अब यहाँ पर स्तर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड है ना कि क्रम से पाठ्य पुस्तकें, अभ्यास पुस्तकें बहुत ही अच्छी होती हैं। देखिए साथियों, हम तो जानते हैं कि हमारे जो बच्चों के बेसिक स्कूल में बच्चों की जो पाठ्य पुस्तकें हैं गणित की, उससे बेहतर तो कुछ है ही नहीं बच्चों को पढ़ाने के लिए। बहुत ही क्रमशः बहुत ही अच्छे से गणित का ज्ञान किस क्रम में बच्चे को देना चाहिए, चाहे वो क्लास फर्स्ट की बुक हो, सेकंड की हो, थर्ड की हो, फोर्थ की हो, फिफ्थ की हो, किसी भी स्तर पे हो, बहुत ही अच्छे से उसमें सारा कंटेंट होता है। तो पढ़ाने के लिए तो हम इन्हीं पुस्तकों का सहारा लेंगे। बस बच्चे का स्तर देखना है, बच्चा भले ही फिफ्थ क्लास में हो, लेकिन अगर उसका स्तर फर्स्ट क्लास का है, सेकंड क्लास का है, तो हम बच्चों का शिक्षण कार्य उन्हीं पुस्तकों के आधार पर अपनी शिक्षण योजना को बनाएंगे। आगे देखते हैं, आधारशिला, ध्यान आकर्षण, शिक्षण संग्रह, समृद्ध मॉड्यूल का उपयोग शिक्षण योजना बनाने में करेंगे। ये ये इसमें काफ़ी तकनीकियां हैं, इन ये मॉड्यूल बड़े हैं काफ़ी, इतना समय शिक्षक के पास नहीं होता है, लेकिन फिर भी हम ये कहेंगे कि एक बार इसको एक दृष्टि से देख ज़रूर लें। काफ़ी कुछ इसमें ऐसा है जो कि हम अपनी जब शिक्षण योजना बनाते हैं या शिक्षक डायरी बनाते हैं तो उसमें हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। जैसा कि अभी हमने बताया कि बिना अभिलेखीकरण, बिना डॉक्यूमेंटेशन के हमारा सारा संघर्ष, हमारा सारा प्रयास बेकार है हमारे निरीक्षणकर्ता, हमारे अधिकारियों के सामने। और देखिए शिक्षक संदर्शिकाएँ गणित शिक्षण हेतु ये भी हमारी शिक्षण योजना बनाने में काफ़ी हेल्प करती हैं, तो आप वो भी उससे भी हेल्प ले सकते हैं, उसका भी यूज़ करेंगे। आगे देखिए <clears throat> teaching plan in maths remedial teaching शिक्षण योजना। तो हमने जो बेस लाइन आकलन किया है, जिन बिंदुओं को हमने आधार माना है, ठीक है, उन्हीं बिंदुओं के आधार पर हम क्रम से बच्चों को ये ज्ञान कराएंगे। जैसे एक से सौ तक अंकों और शब्दों में गिनती का ज्ञान, जोड़ घटाना, गुणा भाग, कम ज़्यादा बराबर प्रतीक चिन्हों का ज्ञान, फिर उसके बाद 101 से लेकर हज़ार तक की संख्या का ज्ञान, एक हज़ार से आ, एक सॉरी दस हज़ार तक की संख्या का ज्ञान अंकों में और शब्दों में। और <clears throat> यहाँ पर हम लिखते हैं अंकों में और शब्दों में।
इसी तरह से क्रम से दस हज़ार से एक लाख तक की संख्या का ज्ञान अंकों में और शब्दों में और एक लाख से एक करोड़ तक की संख्या का ज्ञान। ठीक है? अब जब बच्चों को एक करोड़ तक की संख्याओं का ज्ञान हो जाता है तो उसी ज्ञान के दौरान हम बच्चों को स्थानीय मान का भी ज्ञान कराएँगे। संख्या के प्रकार, संख्या का जोड़, घटाना, गुणा, भाग, दशमलव के जोड़, घटाना, गुणा, भाग, लघुत्तम समापवर्त्य एलसीएम, महत्तम समापवर्त्य एचसीएफ, भिन्नों का जोड़, घटाना, गुणा, भाग, ऐकिक नियम, प्रतिशत, लाभ, हानि, क्षेत्रफल, वृत्त आदि। इस तरह से हमारा बच्चा जो स्तर एक से शुरुआत करेगा उपचारात्मक शिक्षण में अपना शिक्षण कार्य, वो पहुँच जाएगा स्तर पाँच तक, या अर्थात अपने क्लास के लेवल तक। समय हमने यहाँ पर सौ दिवस का लिया है और ये है आकलन के उपरांत मासिक प्रगति रिपोर्ट। जो पहली वीडियो है वो देखना बड़ा अनिवार्य है, क्योंकि हमने यहाँ पर भाषा एवं गणित का जो इंट्रोडक्शन दिया है, कौन से कालांश में किस तरह से समय सारणी को उपयोग में लाना है जिससे कि ये उपचारात्मक शिक्षण चल सके। साथियों, आप चाहे अकेले एक भाषा का उपचारात्मक शिक्षण कर रहे हो या गणित का कर रहे हो, अगर एक ही शिक्षक भाषा और गणित दोनों को पढ़ा रहा है तब तो समय सारणी में इस तरह से एक दिन हिंदी, एक दिन गणित, एक दिन हिंदी, एक दिन गणित का काम करना है। ठीक है, और शुक्रवार को इसका पुनरावृत्ति होनी है, शनिवार को इसका आकलन होना है जो आपने पूर्व में पढ़ाया है। परंतु अगर एक शिक्षक केवल हिंदी पढ़ा रहा है या गणित पढ़ा पढ़ा रहा है तो चार दिन में आप जो है एक ही विषय को यहाँ पर सारणी में, समय सारणी में रखें। तो इसके लिए आप पहली वीडियो देख लें या फिर यहाँ से PDF डाउनलोड कर लें, इसको आप समझ लीजिए, क्योंकि इसमें समय बहुत जाएगा और वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इसीलिए इस वीडियो को हमने दो पार्ट में बनाया है, पहले हिंदी भाषा में उपचारात्मक शिक्षण से संबंधित और फिर उसके बाद में हमने इसमें गणित में उपचारात्मक शिक्षण से संबंधित। और आप PDF डाउनलोड कर लीजिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। साथियों, ये वीडियो बहुत ही सरल तरीके से बनाया है और वीडियो ही नहीं, ये रजिस्टर भी बहुत ही सरल और सहज तरीके से बनाया गया है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये रजिस्टर, ये वीडियो कैसी लगी और अपने अन्य साथियों को भी इसको शेयर करें ताकि उनकी अधिक से अधिक हेल्प हो सके। Thank you for watching this video.